हे गाईस वेलकम बैक टू मेरी दुनिया एंड ब्यूटे टिप्स में पूजा राव आज दोनों देवरानी जठानी के लिए लेके आ गई हूं कि दोनों देवरानी जठानी है यानि कामनी सिंग और नुकी सुमित सिंग ऑफिशल दोनों के दोनों एक साथ गायब कहा हो गई दिये तो आप लोग घबडाईए नहीं में रियालीटी बताने वाली हूं कि दोनों एक साथ कैसे गायब हो गई है और दोनों के घर में हुआ क्या है क्योंकि जो एक एक ने अपडेट दिया है कि तवियत खराब है और दूसरी ने अपडेट दिया है कि बीजी है तो मैं आप शेयर करने वाली हूं कि आखिर में इनके घर में हुआ क्या है देवरानी जैठानी गायब कहां हुई है और एक इस एक चीज़ समझ में अप लोग आता है जिसके भी फैन हो निकी सुमीद की हो चाहिए इनके हो इस दोनों के दोनों ना जब भी दिवरानी जैठानी ज हुआ है बबू रामा हुआ है कि नहीं इस सारी चीज़ सेयर करने वाली हूं लेकिन उसके पहले आप लोगों ने कल कि समीद सिंख का श्टोरी देखा हुगा जहां कर उन्होंने बोला था कि वो एक बहुत ही दूआ देने वाली और नेक दिल की ओरत की बेटी है यानि अपनी मम्मी के बारे में उनों बोला था तो उनकी बातों से वह इस्टोरी लगाई थी और मतलब बार बार फैमिली तक तो फान्ती आपको नजर आई थी लेकिन लास्ट्रम में जब उनकी घर में पुजा था तो सब कुछ उनकी घर में थोड़ा बहुत ना चेंजिंग रहा था आप देखें कि एक दूसरे केमरे में भी बहुत कमी आ लेकिन जो कुछ भी है आज कामनी जी ने कमिनीटी डाला है उसमें भी उनकी देवरानी जी नहीं है तो इसमें कोई बीग डिल नहीं है मैं आप लोगों बताने वाली हूँ और ऐसे भी तो यह दोनों देवरानी जी नगाई इस केमड़े के पीछे इतनी एक हैं कि मैं आपको बताती हूँ आपने देखा होगा कि अगर देवरानी के घर में ग्रीव परवेस पड़े तो जेठानी के घर में स्योर है कि ग्रीव परवेस पड़ेगा अगर जेठानी के बहन का या किसी का रिलेटिव में साधी हो तो स्योर है कि देवरानी के भी रिलेटिव में साधी हो जाता है तो ऐसी दिवराणी रिाल से कपड़ा गедवराणी के साथा यह लोग की नाखुना ओलोंस पर नाखुन रखोंवेश चाहते हैं आप ही लोगं संधो हमीच नाखिया आता बमौन इस इंका भी पैर का नाखुन टूटता है एक बिमार पड़ती है न तो दूसरा भी बिमार तो दोनों देवरानी जिठानी करना पैर का नाखुन भी एक ही संग टूट जाता है और हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर देखें होंगे कि जो दोनों तक कि गरीप परवेश होता है तो दोनों के घर में ने एक सांथ में घरेव परवेश आता है कभी उसके घर में मतलब एक-दू दिन का दोनों का मतलब इतना एकता कैसे हैं आँ बता सकते हैं इसल्टा को तोड़नी का कोई उपाई तो बताईए आप लो और यूटूब पर रना कंट्रोंट्रवर लोग ना इनकी जो सांसू माहें इतनी जयादा एक्टिव है आप लोगों ने देखा यह दोनों बहुओ का साथ देटी हैं और दोनों कहीं और इनकी घर में लेका जमयला हो सकता है आप लोग अंदाजा लगा के बताईए फिर में बताने वाली हूं आपको और कोई भी ना इनके घर में ऐसा नहीं कि तब्लोगर लोग होते ना गाइस और खास करके जो बड़े लेबल के हैं अगर इनका तब्यात खराब हो जाए ना तो पहले यह समझे तो खुसी का बात है क्यूंकि नहीं हस्पीटल का वीडियो बना-बना के बना-बना के ना सारी जनता आप हम सब लोन हस्पीटल वाला वीडियो जादा देखते हैं आपने देखा होगा निकी सुमीत जब बेबी का ओशन हुआ उस्ट वान ना, दया करें, उछ सबसे जादा उनका उड़िए हुआ था, यानि जब धनवी होने वाली थी, और वह हस्पिटल में एडमीट हुई थी तो हस्पीटल ना अगर लोग का तबियत खराब है ना और थोड़ा सा तो उस वीडियो पर जादा ही भी हुआता है यह आप मान के रखिए तो इतना तो आप जान लीजे कि नॉर्मल ही है कुछ ना कुछ घर में गड़बड हुआ है और किसके साथ गड़ करेंगे तो हो शकता है जो इसमान सबन लेन घर अब चरु कहले है निकी ने बोल दिया कि मेरी सासुमाय के लिए समान लेका लेकर आही थी कि नेolph बात ही जब छोटी छोटी होती है ना हर कोई एक दूसरे को explain करने लगता है कि मैंने सब्जी बनाया और मैंने पानी डाला तो मैंने मतलब सब्जी काटा तो उसने धोया तो अब इसमें क्या होता है थोड़ा सा भी कहीं भी mistake होता है कुछ होता है तो जितने fan flowing है वो ट्रॉलि सारे लोग ना आका बस एक ठोकाम नी ने देखा है कि अपने वीवर्स को इतना नहीं बोलती है लेकिन कभी बोली देती है लेकिन को मतलब भस जघडा होने से उनको मतलब है और इन दोनों ने जिठानी का तो मतलब मैं कुछ बोली नहीं सकते हूं आपने देखा होगा दोनों साड़ी वी भीन बोले भी साड़ी पहिनती है तो एकी कलर का साह लेती हैं कहीं कुछ होता है अगर आपको सल्यूशन अगर आप लोग पास होगा कि इन दोनों दोरानी जे ठानी का रियलीटी क्या है क्या दोनों में क्या एकता है तो आप कमेंट्स करके बताईए गाईस चलिए मैं बता देती हूँ कि आखिर रियल में इनके घर में हुआ क्या है क्यों दोनों दोरानी जे ठानी का ब्लॉग नहीं आ रहा है तो देखिए गाइस एक ने अपडेट दे दिया आप देखी होंगे लेकिन मुझे ना निकी का ना स्टोरी देखर और जो उसके मतलब जो भी थोड़ा बहुत समझ में आया है काइस ए तबियत खराब और बीजी को लेकर नहीं इनके फैमली में कुछ न कुछ हुआ है साथ का चल जाएगा लेकिन आप मत सोचे क्योंकि काम निकी जितना काम नीजी का थोड़ा वीडियो आने में डिले भी हो जाता है लेट अपलोड करती है एडिट वगेरा टाइमली नहीं कर पाती है तो अलग बात है लेकिन जो निकी है ना वो कभी भी सांत रहने वाली लड़की नहीं है और कभी भी ना वो मतलब ऐसा नहीं है कि वह तबियत खराब होगा तो वीडियो अपलोड नहीं करेगी क्योंकि आपको पता ही है उसने अपने घर में अंकीत को रखा हुआ है केमरा रिकॉर्डिंग करने के लिए अगर कोई रिकॉर्ड कर देता है एडिट कर देत है कि मेरा विडियो को एडिट कर देता है और वीडियो रिकॉर्ड भी कर देता है कि तो सिफ ना वीश्तर फड़ं विस्तर पढूं हम इस यह खा रही हूं काई इसे नहीं जाएगी तो दूसरा जरूर साधिन के अंदर वह भी फ्लाइट से ही जाएगी तो ऐसा है इन लोग का कुछ मतलब कारणामा आप लोग देखें गांव जाएगी रिस्तेदारी में पर पूरा ही टोटली नहीं लोग का सेम होता है और समझ रहे या हकीकत समझ या रियालिटी समझ यह यूटूब की ना देवरानी जठानी बहुत ही आगे है तो भगवान करें आगे ही रहें और इन लोग का ब्लॉग भी अच्छा लगता है इनकी ब्लॉग से भी कुछ शिखने को मिलता है कम से कम और सब ब्लॉगरों कोई तरह बन गया उस दिन दिक्कत हो जाएगी तो चलिए आसा करते हैं न कि इनके फैमिली में सारे लोग स्वास्थ हो हेल्थ इश्यू ना हो ऐसे तो दिवरानी जठानी भाई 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 है तो कुछ ना कुछ घर द्वार मंदिर बन रहा है तो छोटी मुटी बातों को लेकर हो मिना बात पता चलेगा पर पता तो चली जाएगा हम लोगों अगर ब्लॉग अच्छा लग रहे हैं तो प्ली लाइक सब्सक्राइब सेर कीजिए